दिवाली पर भूल कर भी ना करें ये काम, ये साथ काम करने पर होगा नुकसान, जाने किन किन बातों का रखे खास ध्यान, दिपावल ये पर्व हर साल कार्थिक महा की अमवस्यतिति को मनाया जाता है, यहां तक कि दंतेरस से दिवाली की भी शुरुवात हो चुकी है, आज देश्वर में दूमधाम के साथ दिवाली मनाई जा रही है, दिवाली के दिन मालचमी और भगवान गनेश की पूजा की जाती है, मानेता यह है कि दिपावली पर मालचमी का धर्ती पर आगमन होता है, और इस दन किये गए धर्म कर्म के कामों से जातकों की सभी मनुकामना पूरी भी हो जाती है और तो और घर में सुख सम्रिद्धी और खुशाली आती भी है लेकिन दिवाली के दिन कुछ कामों को करने से बचना चाहिए आए जानते हैं दिवाली के दिन किन-किन बातों का खास ध्यान रखना चाहिए इस्तरी का अपमान मानत है कि दिवाली के दिन इस्तरियों का जाने-अंजाने में भी अपमान नहीं करना चाहिए ऐसा करने से मालच में नाराज हो जाती हैं जिससे व्यक्तियों को जीवन में धन की तंगी का सामना करना पड़ जाता है दिवाली के यही शाम को भूल कर भी जाड़ू नहीं लगानी चाहिए और नहीं कूड़ा बाहर फेकना चाहिए मानता यह है कि ऐसा करने से परिवार के सदस्य को दरीरता का सामना भी करना पड़ जाता है घर में गंदगी नहो दिवाली के दिन साफ सफाई का भी खास ध्यान रखना चाहिए मानता यह है कि जिस घर में गंदगी जादा रहती है वहां मालचमी का वास बिलकुल भी नहीं रहता है नाकून और बाल न काटे दिवाली के दिन नाखून काटना और बाल काटने से बहुत जादा ही बचेना चाहिए जुआ और शराप के सेवन से बचे दिवाली के दिन माना ये भी जाता है कि इस दिन जुआ नहीं बिलकुल भी खेलना चाहिए और ना ही शराप का सेवन करना चाहिए इससे मालचमी बहुत ज़्यादा नराज हो जाती है तामसिक भोजन के सेवन से बचे तार्मिक मानता ये है कि दिवाली के दिन मांस, मचली और शराप के सेवन से बचना चाहिए दरसल ऐसा करने से मालचमी बहुत जादा ही नराज हो जाती है घर में ना रखें टूटी फूटी चीजे दिवाली के दिन घर में कूड़ा कबार और लंबे समय से पड़ी पुरानी चीजे को बिलकुल भी नहीं रखना चाहिए अगर अब तक आपने अपने घर से खराब घरी तूटी बोतल शीशा और फटे पुराने कपड़ों को घर से बाहन नहीं निकाला है तो दिवाली के दिन इन सब समानों को घर से बाहर जरू निकाला है नहीं तो मालचमी नराज हो सकती है दिवाली के दिन मां लच्मी गणे जी कुवेर देपता और सरोसती माता जी की पूजा करनी चाहिए दिवाली की पूजा के दौरान जोर शोर से ताली नहीं बजानी चाहिए और नहीं उची आवाज में आर्ती गानी चाहिए इससे देवी लच्मी नराज हो जाती है दिवाल साल इस खबर में बस इतना ही अपडेट के लिए बने रहें रहें इंडिया हिंदी के साथ